हेलो फ्रेंड्स मैं हूं सुची और सुची की रिस्वे में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊगे महुआ के फल की सबजी यानि की गुल्लू की सबजी ये हम नाश्टे की तरह भी खा सकते हैं और इसको हम सबजी की भी तरह यूज़ कर सकते हैं पाने में बहुत टेस्ट होती यह महुआ जो आजकल बजार में बहुत असानी से मिल जाएंगे इनको मैंने तीन-चार पानी से दो लिया था उसके बाद इसको छीलना शुरू किया इसको बहुत हलके हातों से हलका-हलका छिलका निकाल लेंगे क्योंकि इसमें जो बीच का निकाल देंगे जब भी आप महुआ की सबजी बनाए तो जब काटें तो उसको काट करके फ्रिज मेना रखें उसको तुरंद बना ले अब महुआ कट गये थे मैंने उसको प्रेशर कुकर में डाल करके दो से तीन सीटी लगा ली उबालने के लिए थोड़ा सा पानी डाल दि दो बड़े साइस के प्याज लिए थे क्योंकि इस महुआ में थोड़ा सा कसैला पहन होता जिससे हम अच्छे से मसाला डाल करके इसकी कोटिंग कर देंगे और दस से पंदा मिट इसको हम रस्ट करने के लिए छोड़ देंगे तो जो इसका कसैला पहन होगा वो कम हो मिर्शा डाला और एक चमश बड़ा धन्या मिर्शा अपने स्वात के नुसार साथी में थोड़ा पाइं डाल करके इसका एक पेस्ट बना लिया मैंने यह देखे मवे को लिया एक प्लेट में और आज मैं आपको बता दूँगी यह रस्पी मैंने अपनी मदर इनलॉ के मिर्शा और फिर उसके बाद इसमें जो बचा हुआ मसाला था उसको पानी से डाल करके मिक्स कर लिया आधा कटोवरी के करीब बेसन लिया है बेसन अभी हम पूरा नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे क्योंकि अभी जब हम नमक डालनेंगे यह मैंने नमक स्वादानुसार तो अभी ये पानी और रिलेस करेगा ये देखे तो जैसे ये थोड़ा सा जादा गीला हो जाए इसमें एक बर और हम थोड़ा सा बेसन मिक्स कर लेंगे इस तरीके से अब हम यहाँ पर इसको मिक्स करने के बाद थोड़ी सी हल्टी डालेंगे जिससे की इसक का रंग बहुत अच्छा आएगा फ्राय होने के बाद भुझने के बाद अब मैंने इसको 15-20 मिट के लिए रख दिया उधर मैंने कढ़ाई में थोड़ा जादा तेल यानि कि दो बड़ा चमश के करीब तेल जैसे ही तेल गरम हो गया उसमें मैंने जीरा डाला कि जीरा गर गुल्लू मैंने करीब एक किलो लिया था तो उसको जब मैंने काटा तो इतर बीचा निकालने के बाद करीब आधा किलो ये बचा होगा और यह देखें थोड़ी थोड़ी दिर में इसको लगातार चलाना पड़ेगा गैस की फ्लेम को हम लोग मीडियम टू हाई रखेंगे और इसको पलेट पलेट कर लगातार सेखते रहेंगे ये देखें चलाते चलाते कम से कम 15 मिनट हो चुके थे अब इसने तेल रिलिस करना शुरू कर दिया है और नीचे से ये देखें मैं पलेट रहे हूँ और ये हलकालका गोल्डन बॉन होना शुरू हो गया है इसको लगातार चलाते रहेंगे ये देखें इसको अच्छे तरह से चलाने के बाद हम लोग इसको देखेंगे कि ये हर एक गुल्लू जो होता है वो अलग-अलग हो गया है यानि कि हमारा ये नाश्ता कह लीजे आप इसको सब्जी कह लीजे बन के त्यार हो गई है ये रे अगर आपको ये मेरी रस्पी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजेगा जादा से जादा इसको शेयर कीजेगा बेल आकान को ज़रूर प्रेस कीजेगा थैंक यू